नमस्कार, <clears throat> myself Dr A.K.Gautam, Department of Zoology, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana. प्रिय छात्रों, आपका इस व्याख्यान में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। इस चैनल को देखने और सुनने वाले समस्त फैकल्टी मेंबर्स का भी अभिवादन। आज के व्याख्यान में मैं BSc third first year zoology के पेपर थर्ड डेवलपमेंटल बायोलॉजी के अंतर्गत फ्रॉग के डेवलपमेंट के श्रृंखला में पार्ट सिक्स्थ का विवेचन कर रहा हूँ। पिछले व्याख्यान में न्यूली हेच्ड टैडपोल के बारे में मैंने स्पष्ट किया था, समझाया था, उसको पुनः रिवाइज करते हुए मैं आगे बढ़ूंगा। नव अंडोत्पन्न टैडपोल या न्यूली हेच्ड टैडपोल क्या होता है? वह टैडपोल लार्वा जो कि अंडे से प्रस्फुटन के तत्काल पश्चात निकला होता है, उसको न्यूली हेच्ड टैडपोल कहते हैं। नवस्फुरित टैडपोल एक छोटा काला सा मछली जैसा लगभग छः मिलीमीटर लंबा प्राणी होता है। यह लार्वा होता है। शरीर में सिर, धड़ व पुच्छ क्षेत्र स्पष्ट होते हैं, लेकिन इसके मुख, नेत्र एवं पाद नहीं होते हैं। ध्यान देने की बात है, इसके मुख, नेत्र एवं पैर नहीं होते हैं। श्वसन अंग फर्स्ट और सेकंड गिल क्लेफ्ट से बाहर निकले दो जोड़ी छोटे शाखान्वित एक्सटर्नल गिल्स होते हैं, बाह्य क्लोम होते हैं। क्लोम छिद्र या गिल स्लिट्स अभी तक नहीं खुलते हैं। स्टोमोडियम पिट अभी फेरिंग्स में नहीं खुलता है, लेकिन प्रोक्टोडियल गर्त मध्यात्र में खुलकर अवस्कर द्वार बनाता है। सीमेंट ग्रंथियां यू आकार का एक अधर चूषक बनाती हैं। यहाँ आपको मैंने स्पष्ट किया था, ये लार्वा हेचिंग के तुरंत पश्चात लंबा होता चला जाता है। इसमें ये मायोटोम्स हमने दिखाए थे, यहाँ थ्री पेयर्स ऑफ गिल्स दिखाई थी। ये फोर लिम्ब स्टेज है और ये हाइंड लिम्ब स्टेज है। ये मैंने पिछले लेक्चर में आपको भेक शिशु या टैडपोल की अवस्थाएं, जिसमें अंडोत्पन्न लार्वा, एक्सटर्नल गिल अवस्था, आंतरिक गिल अवस्था और पूर्ण विकसित टैडपोल को समझाया था। अब हम आगे बढ़ते हैं।
उनसे उत्पन्न श्लेष्मा लार्वा को चिपकने में सहायता करता है। सिर के दोनों ओर एक्टोडर्म के स्थूलन क्षेत्रों या सिर के दोनों ओर एक्टोडर्म के स्थूल नेत्रों के आद्यांशों मतलब रूडिमेंट्स ऑफ आइज को दर्शाते हैं। गिल्स के ऊपर प्रकट अंतर्वेशनों से ऑडिटरी पिट्स या अंतःकर्ण के आशय बनते हैं। सिर के सामने एक जोड़ी छोटे गड्ढे या घ्राण गर्त होते हैं। ये वी वी आकार के अनेक मीजोडर्मल सोमाइट्स या मायोटोम्स धड़ और पुच्छ में फैले होते हैं। धड़ का अधर भाग मध्यांत्र के फर्श पर पीतक कोशिकाओं के इकट्ठा होने से बाहर को फूला हुआ होता है। एक सीधी नली के समान आंत्र पुच्छ के आधार के अधर तल पर अवस्कर द्वार से बाहर खुलती है। पुच्छ पख नहीं होते। क्रियाशील वृक्क एक जोड़ी प्राकवक्र या प्रोनेफ्रॉस होते हैं। एपिडर्मिस पक्ष्माभी होती है। हृदय एक सरल एस के आकार की नली जैसा होता है जिसमें चैम्बर्स नहीं होते हैं। मुख न होने से टैडपोल आहार ग्रहण करने में असमर्थ होते हैं। वे चीसुक द्वारा जल के पौधों या वस्तुओं से चिपक के रखकर कुछ दिन व्यतीत करते हैं और पोषण के लिए ऑर्केंटेरॉन की सेल्स के अंदर संग्रहित पीतक पर ही निर्भर करते हैं। इसमें श्वसन मुख्यतः त्वचा द्वारा होता है। तो ये टैडपोल लार्वा की विशेषता है। अब हम बात करते हैं एक्सटर्नल गिल स्टेज क्या है। हेचिंग के लगभग 25 घंटे बाद प्रायः समस्त पीतक समाप्त हो जाता है तथा भ्रूण मुख या स्टोमोडियम एक गोल मुख बनाता है और फेरिंग्स में खुल जाता है। मुख के किनारे झालरदार ओष्ठों और श्रृंगी जबड़े बन जाते हैं। जबड़ों पर तेज श्रृंगी पेपिली या हॉर्न दांत होते हैं। तीन जोड़ी शाखान्वित तंतु में बाह्य क्लोम या बाह्य गिल लंबाई में बढ़ जाते हैं तथा इनके अंदर रुधिर बहने लगता है। पहला और दूसरा गिल पाँच मिलीमीटर अवस्था में तथा तीसरा गिल छः मिलीमीटर अवस्था में विकसित होता है।
इनमें पाँच जोड़ी फेरिंजियल या विसरल कोश, विसरल पाउच फेरिंग्स में एक्टोडर्म की ओर वृद्धि करते हैं। इनमें से प्रथम जोड़ी या हायोमैंडिबुलर कोश बाहर की ओर नहीं खुलते तथा मध्यकर्ण और यूस्टेकी नलिकाओं का निर्माण करते हैं। शेष चार जोड़ी फेरिंजियल कोश बाहर की ओर छिद्रित होकर चार जोड़ी गिल छिद्र या गिल स्लिट्स या क्लोम विदर बनाते हैं। पुच्छ बढ़कर लंबी हो जाती है और कोमल, पतले एवं रश्मि विहीन पृष्ठ और अधर पुच्छ पख या कॉडल फिन्स विकसित होते हैं और पुच्छ के सिरे पर कंटिन्यूस होते हैं, सतत होते हैं, संतत होते हैं। पुच्छ की या टेल की तरंगित गतियों की सहायता से टैडपोल एक मछली की भांति जल में तैरता है तथा शैवालों और अन्य वानस्पतिक पदार्थों को अपने हॉर्नी जबड़ों से कुतर कर खाता है। यह शाकाहारी होता है। शाकाहारी जीवन होने से टैडपोल की आंत्र शरीर से कई गुना लंबी तथा घड़ी की स्प्रिंग की भांति कुंडलित रहती है। यह त्वचा के बाह्य गिल्स दोनों से श्वसन करती है। यह त्वचा के बाह्य गिल्स के द्वारा और त्वचा के द्वारा, दोनों के द्वारा, मतलब त्वचा और एक्सटर्नल गिल्स दोनों के द्वारा रेस्पिरेशन करने में काम आती है। अब हम बात करते हैं इंटरनल गिल स्टेज क्या होती है। बाह्य गिल्स अवस्था लगभग एक दिन की होती है। क्लोम विदरों के खुलने के शीघ्र बाद हायड अपरेटस से दोनों ओर त्वचा का एक दोहरा वलन या पर्दा पीछे की ओर वृद्धि कर बाह्य गिलों तथा क्लोम विदरों को ढक देता है। इन पर्दों को क्लोम छद या गिल कवर या ओपरक्यूलम या प्राच्छद कहते हैं। दोनों ओपरक्यूलम पर्दे परस्पर अधर तल पर तथा गिलों के पीछे त्वचा से संयुक्त हो जाते हैं। इस भांति में वे एक बंद गुहा बनाते हैं जिसे प्रच्छद कोष्ठ या ऑपरक्यूलर चैम्बर कहते हैं। यह चैम्बर केवल बाईं ओर एक संकरी नाल या साइफन के सिरे पर स्थित एक गोल श्वास रंध्र या स्पाइकर स्पाइरेकल द्वारा बाहर खुलती है।
इस बीच तीनों जोड़ी बाह्य क्लोम धीरे धीरे छोटे होकर समाप्त हो जाते हैं और इनके स्थान पर आंतर क्लोम पट्टों या इंटरब्रैंकियल सेप्टा पर चार जोड़ी आंतरिक क्लोम या इंटरनल गिल्स उत्पन्न हो जाते हैं। चौथी जोड़ी के आंतरिक क्लोम रूडिमेंट्री होते हैं। आंतरिक क्लोम धागेनुमा गिल तंतुओं से बनते हैं। इनमें जाल के रूप में रुधिर कोशिकाएँ फैल जाती हैं। क्लोम कोशों के फर्श पर अंगुली जैसे झालर युक्त अंग ये गिल रेकर्स बन जाते हैं। इनके अतिरिक्त फेरिंग्स की भित्ति से सेल्फ समान उभार या व्हीलर प्लेट्स बन जाते हैं। टैडपोल अब एक मछली की भांति श्वसन करने लगता है। मुख से प्रवेश करने वाली जलधारा फेरिंग्स और गिलविद्रों से होकर ऑपरक्यूलर चैम्बर में जाती है और स्पाइरेकल से बाहर निकल जाती है। गिल तंतुओं और जल के बीच में गैसों का आदान प्रदान होता है। इसके फलस्वरूप फेरिंग्स में ऑपरक्यूलर चैम्बर में ये एयर जाती है और रेस्पिरेशन का कार्य संपन्न होता है। तो इस प्रकार से ये आंतरिक गिल अवस्था आपको क्लियर कर दी, जो कि इस डायग्राम में आप देखिए, ये three pairs of external gills हैं और ये आंतरिक गिल अवस्था है, ये ये एक्सटर्नल गिल्स बन रहे हैं। तो ये आपको एक्सप्लेन हो गई। अब अगले व्याख्यान में मैं डिस्कस करूँगा ये स्पाइरिकल्स हैं, ये वाले, ये स्पाइरिकल्स हैं, ये बनते हैं, ये मायोटोम्स हैं, ये टेल है इसकी, फोर लिम्ब और हैंड लिम्ब है। इस तरीके से ये फ्रॉग का अर्ली डेवलपमेंट पूरा होता है। Thank you very much.